कहते हैं, दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है। वही हाल हो गया है चीन का। लेकिन फिर भी चीन चेताने और धमकाने से बाज नहीं आता है। क्या अटल टनल को बर्बाद करने की सोच रहा है चीन? भारत को अपने लड़ाकू विमान बेचने के चक्कर में पापड़ बेल रहे स्वीडन को भारत ने दिया बड़ा झटका। साथ ही साथ जो ऐलान करा है वो स्वीडन के लिए ही नहीं, चीन के लिए भी बन गई चिंता की विषय। वहीं क्या अक्साई चीन लेने की पहल शुरू हो चुकी है? क्या एसएफएफ के लड़ाके चीन के और भी आगे घुस चुके हैं? इसके अलावा अटल टनल के बारे में बड़ी चेतावनी दी चीन ने। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार। जैसा कि आपको पता है, इस वक्त भारत बड़ी संख्या में लड़ाकू विमानों को खरीदना चाह रहा है और जिसमें अमेरिका, रूस, France तो लगे ही हैं, साथ ही साथ स्वीडन भी लगा हुआ है। स्वीडन ने अपने ग्रिपेन विमानों को बेचने के लिए एड़ी चोटी का दम लगा दिया है, लेकिन अब जो एचएएल ने रिपोर्ट दी है उसके अनुसार स्वीडन के लिए एक बड़ा झटका है। एचएएल के अनुसार भारत का तेजस टू मुकाबले हो जाएगा कि स्वीडन के ग्रिपेन को खरीदने की कोई जरूरत नहीं होगी। भारत का तेजस टू स्वीडन के ग्रिपेन के बराबर या उससे एक कदम आगे ही होगा, लेकिन पीछे नहीं होगा। ऐसे में हमें स्वीडन के ग्रिपेन की जरूरत नहीं है। ऐसा माना जा रहा है कि एचएएल की तरफ से यह स्वीडन को बड़ा संदेश है कि भारत को अब पुरानी टेक्नोलॉजी नहीं चाहिए, क्योंकि भारत ने अपने दम पर ग्रिपेन की जो भी टेक्नोलॉजी है सब अपने एम के टू तेजस में डालने की सोच रखी है और वह भी अपने दम पर। ग्रिपेन के विमानों की खासियत थी सेंसर फ्यूजन टेक्नोलॉजी, इसके अलावा भी बहुत कुछ। भले तेजस वन में ये चीज नहीं थी, लेकिन तेजस एम के टू में इन चीजों से आगे निकल चुका है भारत। ऐसे में ग्रिपेन की तरफ ध्यान देने की भारत को कोई जरूरत ही नहीं है। हाँ, किसी नई टेक्नोलॉजी के साथ अगर स्वीडन अपने ग्रिपेन को लेकर आता है तो ही उस पर विचार किया जाना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ भारत से बौखलाए चीन ने कुछ से कुछ बोलना शुरू कर दिया है। हाल ही में अटल टनल का उद्घाटन किया है प्रधानमंत्री मोदी ने और उसके दूसरे ही दिन चीन की सरकारी भोपू ग्लोबल टाइम्स ने इशारों इशारों में चेतावनी दे दी है कि अगर भारत और चीन के बीच लड़ाई होती है तो चीनी सेना सबसे पहले अटल टनल को ही बर्बाद करेगी। चीनी अखबार ने एक विशेषज्ञ के हवाले से आरोप लगाया है कि यह भारतीय इलाका बहुत कम आबादी वाला है और इस सुरंग का मकसद सिर्फ़ सैनिक की उद्देश्यों की पूर्ति करना है। हालाँकि चीनी विशेषज्ञ यह भी मानते हैं कि इस सुरंग से शांति के समय में भारतीय सैनिकों की आपूर्ति में बड़ी मदद मिलेगी। ग्लोबल टाइम्स ने लिखा है कि अटल सुरंग का लड़ाई के समय कोई फ़ायदा नहीं होगा। चीन की सेना के पास ऐसे साधन है जिससे कि इस सुरंग को बेकार बनाया जा सकेगा। भारत को संयम बरतना चाहिए और उकसावे से बचना चाहिए, क्योंकि कोई भी ऐसा रास्ता नहीं बचेगा जो भारत की रणनीतिक क्षमताओं को बढ़ाए। वह भी तब जब चीन और भारत की सैन्य तैयारी में बड़ा अंतर है। व्यवस्थित लड़ाई की क्षमता में भारत चीन से बहुत पीछे है। वैसे आपको बता दें, इस सुरंग के बन जाने से लेह तक की दूरी काफ़ी कम हो गई है और इससे भारत को अपनी रणनीतिक तैयारी में मदद मिलेगी। भारत चीन से लगती अपनी सीमा पर सड़कें और पुल बना रहा है। दौलत बेग ओल्डी को जाने वाली 255 किलोमीटर लंबी रोड पूरी हो गई है और तिहत्तर महत्वपूर्ण सड़कें बना रहा है जो कि ठंड में भी बनता रहेगा। इन ढांचों के लिए भारत जमकर पैसा खर्च कर रहा है, लेकिन चीन का मानना है कि भारत के पास ऐसी क्षमता नहीं है और पठारों पर रोड बनाने का अनुभव नहीं है कि वह बना पाएगा, इसलिए अटल टनल लड़ाई के समय में भी काम नहीं आएगा। चीन ने आगे बढ़कर यह भी कह दिया है कि भारत के नेताओं ने इस टनल का निर्माण सिर्फ़ दिखावे और राजनीतिक उद्देश्यों के लिए किया है। वैसे आपको बता दें, PM Modi ने हिमाचल प्रदेश में दुनिया की सबसे लंबी सुरंग अटल टनल का उद्घाटन किया। उद्घाटन के बाद PM Modi ने अपने संबोधन में कहा था कि अटल टनल लेह लद्दाख की लाइफलाइन बनेगी। इस टनल से मनाली और केलोंग के बीच की दूरी तीन से चार घंटे कम हो जाएगी। वैसे आपको बता दें, पहाड़ काटकर बनाई गई अटल सुरंग से मनाली से लेह के बीच की यात्रा बहुत ही आसान हो जाएगी। और चीन इस चीज से बौखलाया हुआ है। यही वजह है कि चीन और चीनी मीडिया अटल टनल को लेकर नई नई चेतावनी दे रही है। उसका डर निकलकर सामने आ रहा है। वहीं दूसरी तरफ़ चीन यह आरोप लगा रहा है कि भारत के एसएफएफ के जवान उसकी सीमा में घुसपैठ करने की कोशिश कर रहे थे, जिसको कि चीनी सैनिकों ने पीछे धकेल दिया है। पूर्वी लद्दाख में भारत और चीन के बीच जारी गतिरोध वैसे भी खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है।
इस बीच चीनी मीडिया ने दावा करा है कि भारत ने पेंगोंग झील के पास एक पहाड़ी चोटी पर कब्जे का कोशिश करा, जिसे चीनी सैनिकों ने विफल कर दिया। चीन के सरकारी टीवी चैनल में ये खबर दिखाई गई और इस वीडियो को शेयर भी किया गया। कहा जा रहा है कि चीन की सेना पीएलए के सैनिक चीन का झंडा दिखा रहे हैं और पेंगोंग झील के पास एक पहाड़ी चोटी की सुरक्षा कर रहे हैं ताकि भारतीय सैनिक और ज़्यादा आगे न बढ़ पाए। वैसे आपको बता दें, चीन के सोशल मीडिया पर यह वीडियो काफ़ी वायरल हो गया है। उधर भारतीय सोशल मीडिया पर यह दावा किया जा रहा है कि ये तिब्बती युवकों से बनाई गई स्पेशल फ्रंटियर फोर्स के जवान हैं जो चीनी सैनिकों का मुकाबला कर रहे हैं। वैसे यह वीडियो कब की है, कहाँ की है, इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है। लद्दाख के कई इलाकों में जारी तनाव के बीच चीनी फौज भीषण ठंड से निपटने की तैयारी में जुटी हुई है। भारत की तरफ़ से यह बयान दिया जा रहा है कि भारत ने अपने लिए सारी चीज़ें तैयार कर ली है। लद्दाख की भीषण ठंड को झेलने के लिए भारतीय सेना कई तरह के इक्विपमेंट्स का इस्तेमाल करेगी। इनमें से अधिकतर सामानों का प्रयोग सियाचिन जैसे दुनिया के सब सबसे ऊँचे क्षेत्र में पहले भी भारतीय फौज करती आई है। ऐसे में भारतीय फौज के सामने चीनी फौज कितने दिनों तक टिकेगी, यह तो देखने वाली बात होगी। चीनी विदेश मंत्रालय पहले ही ठंड के दिनों में अपनी सेना को वापस बुलाए जाने की बात कर चुका है। उसको डर है कि अगर इतनी ठंड में उस नौसिखिए सैनिक रहे तो वो भारत की गोली से नहीं, बल्कि मौसम की मार से पहले ही चल देंगे। वैसे आपको बता दें, ऐसा लग रहा है जैसे कि अक्साई चीन पाने का सपना पूरा होने को है, जिस तरह से पूरी गतिविधियाँ चल रही है और यही डर चीन को भी है। वैसे आपको क्या लगता है, एसएफएफ के जवानों के सामने क्या चीनी सैनिक टिक पाएँगे? कमेंट कर अपनी राय ज़रूर बताएँ। मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।